Hello students, I am Naveen, welcome to my YouTube channel basic maths on tips. और इस वीडियो में मैं निकालने वाला हूँ मीन शॉर्टकट मेथड से। तो जैसा कि हम जानते हैं कि डिस्क्रीट फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन में जो अर्थमेटिक मीन होता है वो हम किसी भी मेथड से निकाल सकते हैं, चाहे वो डायरेक्ट मेथड हो, शॉर्टकट मेथड हो या स्टेप डेविएशन मेथड हो। तो अभी मैं यहाँ यूज़ करूँगा शॉर्टकट मेथड का। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए क्वेश्चन में है the following table shows the weight of twelve students. तो यहाँ पर जो है टेबल बारह स्टूडेंट्स का वेट शो कर रही है। Find the mean weight by using shortcut method. हमें मीन वेट निकालना है शॉर्टकट मेथड का यूज़ करके। तो वेट हमें गिवन है यहाँ पर और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स गिवन है। जैसा कि हम जानते हैं जो हमारा वेट हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा एक्स आई और जो हमारा नंबर ऑफ स्टूडेंट है वो हो गए एफ आई। सबसे पहले मैं आपको मीन का फॉर्मूला बताता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर फॉर्मूला लिख लिया। मीन का फॉर्मूला यहाँ पे बनेगा A plus sigma F I D I upon N. तो यहाँ एन जो है वो सिग्मा एफ आई के इक्वल होगा और यहाँ पर ए मतलब है एज्यूम करेंगे हम एक्स आई में से एक नंबर को, वो हमें लिखना होगा। तो अब जैसे हम क्वेश्चन करेंगे वैसे वैसे आपको समझ में आता जाएगा। और डी आई निकालेंगे तो डी आई निकालने के लिए हम एक्स आई माइनस ए करेंगे, जो कि हम एज्यूम जो भी करेंगे एक्स आई में से, उस एक्स आई में से ए को जो भी एज्यूम किया उसको माइनस करके हम डी आई निकालेंगे। तो मैं आप जैसे जैसे क्वेश्चन करूँगा आपको समझ में आता जाएगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर निकालूंगा डी आई। तो डी आई निकालने के लिए फॉर्मूला लिख लेता हूँ और फिर उसके बाद शुरू करता हूँ इसे। देखिए डी आई जो है वो है एक्स आई माइनस ए। तो हमें यहाँ पर एज्यूम करना होगा कोई भी नंबर, जैसे मैंने इनमें से मिडल का नंबर हमें एज्यूम करना चाहिए। तो मिडल में देखें तो हमारा सेवेंटी टू आ रहा है, मैं इसको एज्यूम कर लेता हूँ, इसको ए मान लेता हूँ मैं। तो एक्स आई माइनस ए यानी कि अब हमारा X I sixty seven, sixty seven में से मुझे सेवेंटी टू घटाने हैं तो मेरे पास आएगा फाइव माइनस का। उसके बाद सेवेंटी में से मुझे सेवेंटी टू घटाने हैं तो मेरे पास आएगा माइनस टू। उसके बाद एक्स आई हमारा सेवेंटी टू और एज्यूम ही सेवेंटी टू, सेवेंटी टू में से सेवेंटी टू घटाएंगे तो हमारा आएगा जीरो। उसके बाद हमें एक्स आई है सेवेंटी थ्री, सेवेंटी थ्री में से सेवेंटी टू घटाएंगे तो आएगा वन। उसी तरह से एक्स आई अब हमारा सेवेंटी फाइव है, सेवेंटी फाइव में से सेवेंटी टू घटाएंगे तो हमारा यहाँ आएगा थ्री। तो इस तरह से मैंने इसमें डी आई फाइंड आउट कर लिया है। उसके बाद मैं अब निकालूंगा F I D I. F I D I में क्या होगा, हमारा जो एफ आई है और जो हमारा डी आई है इन दोनों को हम मल्टीप्लाई करा के लिख देंगे। तो फोर को माइनस फाइव से मल्टीप्लाई कराएंगे तो हमारा आ जाएगा यहाँ माइनस ट्वेंटी। उसके बाद थ्री को हम टू से कराएंगे माइनस के तो आ जाएगा हमारा माइनस सिक्स। उसके बाद टू को जीरो से कराएंगे तो जीरो, वन को टू से कराएंगे तो टू, वन को थ्री से कराएंगे तो थ्री। तो अब यहाँ पर हम इसमें इसका सिग्मा निकाल लेते हैं, इसका टोटल निकाल लेते हैं, यानी कि तो sigma F I D I इसका टोटल आप देखिए यहाँ पर माइनस ट्वेंटी सिक्स है और यहाँ पर है फाइव। तो माइनस ट्वेंटी सिक्स में से अगर हम फाइव को लेस करते हैं तो हमारे पास आ जाता है माइनस ट्वेंटी वन।
उसके बाद यहाँ हमें इसका भी टोटल करना है जो कि हमारा एन होगा। यहाँ एन जो है वो हमारा सिग्मा एफ आई के इक्वल होगा। अब इसका टोटल कर लेते हैं, इसका टोटल आएगा हमारा ट्वेल्व आ गया इसका टोटल, ठीक है। अब हमें सिर्फ फॉर्मूले में वैल्यूज पुट करनी है और आंसर को फाइंड आउट करना है। हम चाहे तो लिख सकते हैं कि हमारा क्या क्या आ गया है, कि हम अगर देखें तो हमारा एन जो है वो ट्वेल्व है और sigma F I D I जो है वो हमारा माइनस ट्वेंटी वन है और साथ में जो हमने एज्यूम किया था वो हमारा था सेवेंटी टू। अब यहाँ पर मैं इसको फॉर्मूले में पुट कर दूंगा और आंसर को निकाल लूँगा। तो यहाँ पर ए जो है वो हमारा सेवेंटी टू है और sigma F I D I जो है वो माइनस ट्वेंटी वन है और एन जो है वो ट्वेल्व है। उसको सॉल्व कर लेते हैं। जैसे कि एक टेबल से कट रहा है तो हम इसे काट सकते हैं, ऐसा करते हैं इसको आगे लिख लेते हैं सेवेंटी टू और ये प्लस माइनस जो है वो माइनस हो जाएगा, तो माइनस ट्वेंटी वन अपॉन में ट्वेल्व, तो थ्री से कट सकता है, तो थ्री सेवन जा थ्री फोर जा, तो इस तरह से बन जाता है ये seventy two minus seven upon four. तो यहाँ पर एलसीएम ले लेते हैं इसका, एलसीएम वन और फोर का फोर ही आएगा, वन की टेबल में फोर आएगा, फोर जा पे, तो फोर को ऊपर से मल्टीप्लाई करेंगे हमारा, तो ये आएगा हमारा टू एट्टी एट। फोर को फोर से डिवाइड करेंगे तो वन आएगा, वन को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन आएगा। टू एट्टी एट में से हम सेवन को लेस करते हैं तो हमारा आ जाएगा टू एट्टी वन अपॉन में फोर। जब इन हम दोनों की डिवाइड करेंगे तो हमारे पास जो रिजल्ट बनेगा हम वो निकाल लेते हैं, सेवन यानी कि ज़ीरो पॉइंट टू जा पे जाएगा फिर ये, यानी कि seventy point two five K G जो है वो हमारा मीन वेट आ गया, ठीक है। तो आपको इजीली समझ में आया होगा किस तरह से मैंने इसको किया। तो आप करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें आप ना मीन जरूर लिखते जाइए, आप यहाँ पर जो हम यहाँ कैलकुलेट कर रहे हैं इसमें इस तरह से, तो ये हमारा मीन वेट आ गया। पिछले क्वेश्चन में हमने मीन निकाला था shortcut method से और इस क्वेश्चन में हम मीन निकालेंगे स्टेप डेविएशन मेथड से। तो स्टेप डेविएशन से मीन निकालने के लिए हमें पता होना चाहिए डी आई यू आई और sigma F I U I. तो सबसे पहले मैं फॉर्मूला लिख लेता हूँ। तो स्टेप डेविएशन से निकालने के लिए हम फॉर्मूला यूज़ करेंगे ए प्लस एच ब्रैकेट में sigma F I U I upon में एन। एन जो है वो टोटल होता है एफ आई का। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पर डी आई निकालना है, तो मैं कॉलम बना लेता हूँ जो जो चीज़ें मुझे चाहिए अभी निकालने के लिए। तो सबसे पहले मैं डी आई निकालूंगा। डी आई जो है वो इक्वल होगा हमारा एक्स आई माइनस ए, जो भी हम एज्यूम करेंगे उसका। तो अब यहाँ पर मैं बीच का नंबर जो है एज्यूम कर लेता हूँ। जैसे कि मैं जानता हूँ ये हमारा एक्स आई है और ये एफ आई है। इसमें मैं एज्यूम कर रहा हूँ 900 को, तो ये मैं ए मान रहा हूँ। अब मुझे एक्स आई में से ए घटाना है, एक्स आई मतलब हंड्रेड, सॉरी एट हंड्रेड में से हमें 900 को लेस करना है, तो हमारे पास आएगा माइनस में 100। उसके बाद हमें 820 में से 900 को लेस करना है, तो हमारा आंसर आएगा माइनस एट्टी। उसके बाद 860 में से 900 को हमने लेस करना है, तो आएगा माइनस फोर्टी। फिर 900 में से 900 को लेस करेंगे ज़ीरो। उसके बाद 920 में से 900 को लेस करेंगे तो 20, और 980 में से 900 को लेस करेंगे तो 80। फिर 1000 में से हम 900 को लेस करेंगे तो 100। उसके बाद ये हमारा डी आई आ चुका है। अब हम निकालेंगे यू आई। तो यू आई निकालने के लिए क्या करना है, जो भी हमारा एक्स आई माइनस ए आया था उसको हम डिवाइड करा लेंगे यहाँ पर 20 से। यहाँ पर मैं अपॉन 20 कर दूँ। 20 यहाँ कहाँ से आया, देखिए जैसे कि अगर हम यहाँ देखें तो इसमें ज़्यादातर गैप जो है वो 20 का, 800 से 820, 820 से 860, इस तरह से ज़्यादातर गैप आप देखेंगे तो 20 का है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे अपॉन में 20 ले लिया है और इसको मैं कैलकुलेट करूँगा। तो अब एक्स आई माइनस ए तो यही है एक तरह से देखा जाए तो, इसको यानी कि माइनस हंड्रेड को हम ट्वेंटी से डिवाइड करेंगे तो ये हमारा बनेगा माइनस फाइव। फिर माइनस एट्टी को हम ट्वेंटी से डिवाइड कराएंगे तो बनेगा माइनस फोर, माइनस फोर्टी को हम ट्वेंटी से डिवाइड कराएंगे तो बनेगा माइनस टू, जीरो को कराएंगे ट्वेंटी से तो जीरो, ट्वेंटी को ट्वेंटी से कराएंगे तो वन, एट्टी को ट्वेंटी से डिवाइड कराएंगे तो हमारा बनेगा फोर, और हंड्रेड को ट्वेंटी से डिवाइड कराएंगे तो बनेगा फाइव। अब हम निकालेंगे यहाँ पर एफ आई और यू आई, यानी कि इनका प्रोडक्ट निकालेंगे एफ आई यू आई का। तो हमारा यहाँ पर देखिए एफ आई ये रहा और यू आई हमारा ये रहा, तो यानी कि सेवन इंटू में माइनस फाइव यानी कि माइनस थर्टी फाइव। उसके बाद फोर्टीन, फोर्टीन और माइनस फोर की मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फिफ्टी सिक्स, नाइनटीन और माइनस टू की मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस थर्टी एट, ट्वेंटी फाइव को जीरो से करेंगे तो ज़ीरो, उसके बाद ट्वेंटी को वन से करेंगे तो ट्वेंटी, उसके बाद टेन को फोर से करेंगे तो फोर्टी और फाइव को फाइव से करेंगे तो ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पर इसका मुझे टोटल निकालना होगा, क्योंकि जैसा कि हम यहाँ देख पा रहे हैं कि sigma F I U I, F I U I का जो प्रोडक्ट है उसका टोटल निकालना है। और एन जो है, मैं आपको मैंने बताया था कि एन जो है वो एफ आई का टोटल होता है यहाँ पर। तो पहले मैं इसका टोटल निकाल लेता हूँ। तो आप माइनस वाली फिगर्स को अलग प्लस करके रख लीजिए, उसमें माइनस लगा दीजिए और फिर इसको प्लस कर लीजिए, फिर प्लस माइनस माइनस हो जाएंगे। तो इस तरह से इसका जो रिजल्ट बनेगा वो बनेगा आपका माइनस फोर्टी फोर।
और एफ आई का टोटल मैं यहाँ करता हूँ तो ये बनता है हमारा हंड्रेड, ये हंड्रेड इसका टोटल बन जाता है, जो कि मेरा यहाँ एन के इक्वल होगा, जो कि है सिग्मा एफ आई। अब यहाँ पर मुझे फॉर्मूले को पुट करना है और आंसर निकाल लेना है। यहाँ पर लिख भी देता हूँ कि मेरे पास क्या क्या चीज़ें आई थी। मेरे पास एन जो है वो आया है हंड्रेड, एज्यूम जो मैंने किया था वो किया था मैंने नाइन हंड्रेड। उसके बाद जो मेरा sigma F I U I आया है वो आया है माइनस फोर्टी फोर। ठीक है, सारी चीज़ें मैंने लिख दी हैं। अब सिर्फ और एच जो है वो मेरा यहाँ पर वो ट्वेंटी रहेगा। ठीक है, अब मैं इसको पुट करूँगा यहाँ पर, क्योंकि मैंने यहाँ पे गैप देखा था ट्वेंटी का ज़्यादातर गैप था। अब उसके बाद ए जो है वो मेरा हो गया यहाँ नाइन हंड्रेड प्लस एच जो है वो ट्वेंटी हो गया, twenty multiply F I U I का जो टोटल है वो है माइनस फोर्टी फोर और इस जो इसका टोटल है एन नंबर जो है वो हमारे पास है हंड्रेड। तो बस हम इसको सॉल्व आउट कर लेंगे और आंसर जो है ईजिली निकाल लेंगे इसका। तो नाइन हंड्रेड प्लस अगर मैं इसको डिवाइड कराऊँ तो ये फाइव जगह पे चला जाता है, तो यहाँ बच जाता है ये माइनस फोर्टी फोर अपॉन में फाइव। यहाँ पर देखिए ये नाइन हंड्रेड लिखा है, प्लस माइनस माइनस हो गया और इसको इससे डिवाइड कराएंगे तो यहाँ हमारा आएगा एट पॉइंट एट। नाइन हंड्रेड में से हम एट पॉइंट एट को लेस कर देते हैं तो हमारे पास बच जाता है एट नाइन्टी वन पॉइंट टू। तो इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि जो हमारा मीन वेज है वो है eight hundred ninety one point two. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे arithmetic mean of a continuous frequency distribution. तो तब तक के लिए गुड बाय।